हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं आज की लिस्टिंग के ऊपर। paradeep phosphates आईपीओ की आज लिस्टिंग होती हुई देखने को मिली। लगभग पाँच प्रतिशत से ज़्यादा की तेज़ी दोस्तों आफ्टर लिस्टिंग होती हुई देखने को मिली। क्या जो पचास रुपए का आंकड़ा है वो शेयर छूता हुआ देखने को मिलेगा और क्या होंगे मंडे के टारगेट, जानेंगे इस वीडियो में। क्या होल्ड करना चाहिए, बाय करना चाहिए, सब कुछ इस छोटे से वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर बात करें तो paradeep phosphates share makes positive debut, should you buy, sell और होल्ड। तो मिंट की तरफ से एक आर्टिकल निकल कर आया है, उस आर्टिकल को अगर पढ़े तो आप देख सकते हैं आर्टिकल में यही लिखकर आया है कि दोस्तों 43 से 52 की रेंज में ये शेयर ट्रेड कर सकता है, लेकिन काफी स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस उन्होंने बताया है। 43 रुपीस का स्टॉप लॉस आपको रखना होगा और 52 रुपीस तक के टारगेट नियर टर्म में आपको paradeep phosphate शेयर के अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो डेफिनेटली अच्छी आपको, अ, कमेंट्री इसके ऊपर सुनते हुए देखने को मिल रही है, अच्छे टारगेट्स paradeep phosphates के अंदर आते हुए देखने को मिल रहे हैं। वहीं अगर बात करें दोस्तों, अ, एक और एनालिस्ट है, उन्होंने टारगेट्स दिए तो उसका उन्होंने बोला कि थर्टी टू रुपीज़, जी हाँ दोस्तों बत्तीस रुपये का आप स्टॉप लॉस रखें। जी हाँ, बत्तीस रुपये का अगर रेंज में भी शेयर आए तो ये रेंज काफ़ी अच्छी खरीदारी की रेंज होगी। और लॉन्ग टर्म के अंदर जो टारगेट दिया है इन्होंने वो लगभग दोस्तों बावन रुपये का दिया है। तो दोनों तरफ अगर अपन बात करें तो दोनों तरफ अच्छे टारगेट्स दिए गए। और इधर, इधर बात करी गई है कि दोस्तों thirty, thirty two, thirty two से थर्टी सिक्स की रेंज में अगर आप बाय करेंगे तो काफ़ी अच्छी रेंज होगी वो। और लॉन्ग टर्म में पचास से बावन रुपये तक का टारगेट आपको paradeep phosphates के अंदर आता हुआ देखने को मिलेगा। प्लस अगर अपन बात कर ले दोस्तों पारादीप, आ, मार्केट्स की आज, तो आप देख सकते हैं मार्केट्स ने आज डेफिनेटली भारी तेजी कर कर दिखाई है। पिछले दो दिनों में आ, आप कह सकते हैं कि मार्केट का जो सेंटिमेंट है वो नेगेटिव से न्यूट्रल की तरफ आता हुआ देखने को मिला है। दो दिन में लगभग निफ्टी ने साढ़े चार सौ पॉइंट्स की तेजी करी है और इसी के कारण पिछले तीन IPOs, Delhivery IPO, Venus, uh, fly IPO and अभी जो पारादीप आईपीओ है, तीनों पॉजिटिव में खुले और तीनों में लगभग पाँच पाँच दस दस परसेंट का फायदा आपको देखने को मिला। वहीं अगर बात करें paradeep phosphates की तो दोस्तों आफ्टर लिस्टिंग काफी तगड़ा रुझान इस शेयर में आता हुआ देखने को मिला। सौ मिलियन का धमाका आज इस शेयर में होता हुआ देखने को मिला है। एक रुपये नब्बे पैसे की तेजी में शेयर क्लोज होता हुआ देखने को मिला है, लेकिन इंट्राडे में हायर लेवल से शेयर लगभग साढ़े सात परसेंट नीचे आता हुआ देखने को मिला है। तो डेफिनेटली हायर लेवल से गिरावट हुई है, but fertiliser as a space पूरा आप देखें तो आज काफी रौनक में रहता हुआ देखने को मिला है। बात करें पारादीप के इंट्राडे की तो आप देख सकते हैं 44 पर ओपन होता है, लगभग दो रुपए के प्रीमियम पर शेयर ओपन होता है। एंड देन फिर एकदम आप कह सकते हैं कि पहले प्रॉफिट बुकिंग होती है एंड उसके बाद शेयर आपको काफी अच्छी तेजी कर कर दिखाता है और 43 का लगभग 47 25 तक का हाई लगाता है और फिर यहाँ से शेयर में आपको पैनिक सेलिंग आती हुई देखने को मिलती है और इस सेलिंग के चलते शेयर लगभग 43.90 पर क्लोज होता हुआ देखने को मिलता है। वहीं अगर बात करें इसके बावन हफ्तों के हाई की तो लगभग सेवन परसेंट नीचे है दोस्तों आज के हाई से शेयर। एंड अगर अपन बात करें इसकी लिस्टिंग की तो 4.7 परसेंट का प्रीमियम पर यह लिस्ट होता है। वहीं अगर बात करें आज की वॉल्यूम की तो दोस्तों वॉल्यूम काफ़ी सरप्राइजिंग आज आती हुई देखने को मिली। 11 करोड़ से भी ज़्यादा की वॉल्यूम आज इस शेयर में दर्ज होती हुई देखने को मिली है। तो ये काफ़ी अच्छा पॉजिटिव सिग्नल है कि स्टॉक पे जो लोगों का भरोसा है वो आज आफ्टर लिस्टिंग आता हुआ देखने को मिला है। काफ़ी तगड़ी वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है और इसके चलते आज पूरा फर्टिलाइजर स्पेस पॉजिटिव में कामकाज करता हुआ देखने को मिला। आप देख सकते हैं Deepak fertilisers, GNFC, RCF, Paradeep phosphates, NFL, इन सभी शेयरों में एक एक परसेंट तक की तेजी होती हुई देखने को मिली है। आरसीएफ के नतीजे भी आज आते हुए देखने को मिले थे। एंड अगर अपन बात करें paradeep phosphates की मार्केट कैपिटल की तो आप देख सकते हैं पैंतीस सौ पिचहत्तर करोड़ की कंपनी की मार्केट कैपिटल है एनएफएल से भी ज़्यादा, और एनएफएल का स्टॉक प्राइस लगभग इक्यावन रुपये पैंतालीस पैसे। तो डेफिनेटली फ्यूचर में paradeep phosphates वर्सेस एनएफएल का हो सकता है। डेफिनेटली कौन जगह लेगा एनएफएल की, डेफिनेटली पारादीप में पोटेंशियल है कि पारादीप एनएफएल जितना स्टॉक प्राइस इसका भी आ सकता है। एंड अगर पर हम बात करें दोस्तों इसके चार्ट्स के इंट्राडे के, तो इंट्राडे के चार्ट्स पर आप देख सकते हैं फोर्टी सेवन रुपीस के लेवल से ये गिरकर लगभग फोर्टी थ्री नाइनटी के लेवल्स पर आया है। लेकिन अगर अपन देखें तो फोर्टी थ्री रुपीस का इसने आज बॉटम भी बनाया है। तो फोर्टी थ्री रुपीस के बॉटम पर आपको बहुत मेजरली ध्यान रखना होगा। अगर ये शेयर 43 के नीचे आता है तो गिरावट जो है वो शेयर में बन सकती है। बट डेफिनेटली लॉजिकली अगर अपन देखें तो मार्केट्स काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुके हैं। अगर यहाँ से पुल बैक्स आते हैं और मार्केट्स में तो डेफिनेटली शेयर में काफ़ी अच्छा प्राइस एक्शन आ सकता है और काफ़ी अच्छी तेज़ी paradeep phosphate शेयर के अंदर आ सकती है। तो डेफिनेटली दोस्तों मेरी यही सलाह है कि 43 के स्टॉप लॉस के साथ आप इस शेयर के अंदर खरीदारी करके चल सकते हैं और मीडियम टर्म में 47 से 49 तक के टारगेट्स आपको paradeep phosphates के अंदर देखने को मिल सकते हैं। अब बात करें होल्ड या फिर सेल की, तो मेरी यही सलाह है जिसको भी आईपीओ लिस्टिंग इन में लिस्टिंग में आया था मंडे के दिन I think so forty four fifty rupees या फिर फाइव फोर्टी फाइव रुपीज़ तक के लेवल पर आपको इसमें एग्जिट कर लेना है। अगर और मंडे को अगर मान लीजिए आपने एग्जिट किया उसके बाद नीचे आता है शेयर forty three, forty three fifty तक आता है तो डेफिनेटली उस लेवल पर आप इस शेयर के अंदर खरीदारी करें। और मुझे लगता है कि आने वाले एक से दो महीने के अंदर, जी हाँ, आने वाले एक से दो महीने के अंदर ये शेयर यहाँ से आपको फिफ्टी से फिफ्टी फाइव रुपीज़ तक की रेंज में ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा। क्योंकि अगर अपन बात करें फर्टिलाइजर्स की तो अभी कुछ टाइम पहले फर्टिलाइजर्स काफ़ी तेज तरीके से बूम कर रहे थे और उसी तेजी से फर्टिलाइजर्स नीचे भी आते हुए देखने को मिले। अगर अपन एग्जांपल ले लें आरसीएफ का, तो लगभग 107 तक शेयर गया था और अभी लगभग 94 के लेवल्स पर है। तो काफ़ी ज़्यादा करेक्शन आपको फर्टिलाइजर स्टॉक सेक्टर स्टॉक्स में आता हुआ देखने को मिला है और डेफिनेटली आने वाले कुछ टाइम बाद फर्टिलाइजर्स एज अ स्पेस आपको काफ़ी अच्छी तेजी करके दिखाएंगे और यहाँ से paradeep phosphates का शेयर अप्रॉक्सीमेटली 50 से 52 तक की रेंज में जा सकता है। अब अगर बात कर ले दोस्तों मंडे के लेवल्स की, तो मंडे के दिन मेरी यही सलाह है कि थोड़ा डिप में आए तो आप शेयर में खरीदारी करके चले, क्योंकि मंडे के दिन डेफिनेटली सौ मिलियन जितनी वॉल्यूम तो नहीं आएगी, बट डेफिनेटली एक वॉल्यूम का जो प्रेशर होता है वो स्टॉक में देखने को मिल सकता है। फोर्टी टू रुपीज़ तक की रेंज में अगर ये शेयर आए, डेफिनेटली चांसेस है फोर्टी टू तक के आने के। तो फोर्टी टू तक की रेंज में ये शेयर आए तो डेफिनेटली आप खरीदारी करें और इंट्राडे में फोर्टी फोर रुपीज़ तक का लेवल आपको इस शेयर में देखने को मिल सकता है। तो न्यूट्रल की सलाह होगी, बाइंग अगर आप करना चाहते हैं तो तीन से चार महीने का आप पर्सपेक्टिव लेके चल सकते हैं और फिफ्टी रुपीज़ तक के टारगेट आपको paradeep phosphate शेयर में देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा दोस्तों। Thank you friends watching this video.